नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ हमारे विदेश मंत्री डॉक्टर s jaishankar साहब आज के समय हैं तीन कंट्रीज के इंपॉर्टेंट टूर पर। एक तो Kyrgyzstan, फिर कजाकिस्तान और तीसरा देश अर्मेनिया। जो तीसरा कंट्री है ये होगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बाकी भी इंपॉर्टेंट है मगर अर्मेनिया एक ऐसा कंट्री है जिसके बहुत ज़्यादा खराब रिलेशंस हैं टर्की और अजरबैजान दोनों के साथ। यहाँ पे आप देख पाओगे ये अर्मेनिया है, ये टर्की है, ये अजरबैजान है और अर्मेनिया के पाकिस्तान के साथ भी बहुत ज़्यादा खराब रिलेशंस हैं। पाकिस्तान दुनिया में अकेला देश है जो अर्मेनिया को एक्सेप्ट नहीं करता एज एन इंडिपेंडेंट कंट्री। तो पॉसिबिलिटी है कि कुछ डिफेंस एग्रीमेंट भी हो सकते हैं अर्मेनिया के साथ। मगर जो Kyrgyzstan का टूर है ये भी अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस देश में आपको मिलेगा यूरेनियम, मिनरल्स और Kyrgyzstan के रिलेशंस आज के समय चाइना के साथ बहुत ख़राब हो रहे हैं। तो ये कंट्री इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के हिसाब से आप अगर देखो तो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इसलिए इंडिया आज के समय ये कोशिश कर रहा है कि जो अपने हिस्टोरिकल कल्चरल टाइज हैं Kyrgyzstan के साथ, इसको हम प्रमोट करें। ना यहाँ पे आप पूछ सकते हैं Kyrgyzstan के साथ हमारे क्या कल्चरल टाइज हैं। देखो बिल्कुल भाषा का रिलेशन तो बिल्कुल है, हिंदी और किर्गिस जो भाषा यहाँ पर प्राइमरली बोली जाती है Kyrgyzstan में, जो काफ़ी हद तक सिमिलर है रशियन से, वहाँ पर बहुत से वर्ड्स आपको मिलेंगे सिमिलर क्योंकि हिंदी और किर्गिस दोनों का काफ़ी डीप रिलेशन है संस्कृत के साथ। आपको पता होगा एक टाइम पर संस्कृत का प्रभाव पूरे सेंट्रल एशिया में, चाइना के रीजन में, इंडिया में तो ऑफकोर्स है ही, वेरियस कंट्रीज में था। आज भी आप अगर देखो तो वो प्रभाव आप महसूस कर सकते हो। संस्कृत के चाहे आज के समय नेटिव स्पीकर्स बहुत कम रहे हो, मगर संस्कृत बहुत सी लैंग्वेजेस में आज भी जिंदा है और फ्लरिश कर रही है। फॉर एग्जाम्पल एक और बात बताऊं आपको, उर्दू में 99% जो वर्ब्स हैं उनकी रूट्स आपको मिलेगी संस्कृत और प्राकृत में। तो लैंग्वेज के हिसाब से आप अगर देखो तो Kyrgyzstan और हमारा बिल्कुल रिलेशन है, कल्चरल टाइज भी हैं कई सदियों पुराने। और आज के समय जियोपॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आप अगर देखो तो Kyrgyzstan है भारत के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट देश। Now discuss करते हैं कि हमने रिसेंटली Kyrgyzstan को कितने तक का उधार दिया है और इससे पहले भी उधार हम कौन कौन से दे चुके हैं। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि Kyrgyzstan की करेंसी क्या है, दिनार, सोम, डॉलर या फिर रूबल? कमेंट सेक्शन में करो उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। Now Kyrgyzstan की अगर हम बात करें तो इस कंट्री की शुरुआत हुई थी 1991 में, जब यूएसएसआर टूट के बिखर गया था, तब मिली Kyrgyzstan को आज़ादी। आबादी है इस देश की रफली 66 लाख। इंडिया के साथ कुछ खास ट्रेड है नहीं, रफली आप कह लीजिए 30 मिलियन 50 मिलियन यूएस डॉलर्स के आसपास झूलता रहता है ट्रेड। ट्रेड हम काफ़ी हद तक इंक्रीज कर सकते हैं और इंक्रीज करने का simple formula in the future हो सकता है यूरेनियम की सेल। अभी इस पर बातचीत कम हो रही है, आ, मगर इन द फ्यूचर कोई बड़ी बात नहीं है कि Kyrgyzstan और भारत की यूरेनियम को लेकर भी एक डील हो जाए। उसके अलावा आप अगर देखो तो Kyrgyzstan एक बहुत फ्रेंडली कंट्री है फॉर इंडिया। कश्मीर के इशू को लेकर ये इंडिया का बिल्कुल समर्थन कर चुके हैं काफ़ी बार।
जो इंडिया की परमानेंट सीट का इशू है at the UN Security Council, वहाँ पर Kyrgyzstan ओपनली सपोर्ट करता है भारत को, और भारत ने भी over the years financial assistance regular basis पर प्रोवाइड करी है Kyrgyzstan को। और इंडिया की फाइनेंशियल असिस्टेंस जो होती है उसको लेकर Kyrgyzstan में ज़्यादा कंट्रोवर्सी भी नहीं होती। वो मैं आपको समझाऊंगा ये मैंने बात क्यों बोली है। आप अगर देखें तो 1995 में इंडिया ने सबसे पहले एक्सटेंड किए थे पाँच million dollars as a line of credit. जब हम कहते हैं लाइन ऑफ क्रेडिट तो इसका मतलब होता है सॉफ्ट लोन, दो से लेकर तीन परसेंट, मैक्सिमम तीन परसेंट के आसपास का होता है इसका इंटरेस्ट रेट। और काफ़ी बार तो क्या होता है इन द पास्ट होता रहा, अब इतना नहीं होता। अगर मान लो किसी कंट्री को आपने लाइन ऑफ क्रेडिट दे दिया दस मिलियन डॉलर का, तो काफ़ी बार ना दस मिलियन में से आखिरी की जब तीन मिलियन की जो रिपेमेंट बची होती थी तो इसको कन्वर्ट कर देते थे ग्रांट में। ये ऑफकोर्स होता रहा उन कंट्रीज़ के साथ जिनके साथ बहुत ही फ्रेंडली रिलेशंस हैं। इंडिया ने Kyrgyzstan के साथ बहुत कर रखा है। हमने इनको 1995 में 5 मिलियन 6 मिलियन के बहुत लोन दिए, सॉफ्ट लोन दिए। Kyrgyzstan करता रहा 60 परसेंट सेवेंटी परसेंट की पेमेंट, फिर मुस्कुरा के कहता रहा कि और पैसे नहीं है। हम कहते रहे कोई दिक्कत नहीं है, ये जो बाकी का पैसा है उसको आप समझ लो ग्रांट, ग्रांट वापस करने की आवश्यकता नहीं होती। ग्रांट मतलब कि फ्री की असिस्टेंस हो गई आपकी कंट्री को। और ये करके इंडिया ने Kyrgyzstan में ओवर द ईयर्स बहुत से IT parks बनाए हैं, इनके फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स हमने बनाए हैं Kyrgyzstan में बहुत सारे। और आज भी आप अगर देखो 2021 में इंडिया ने 200 मिलियन यूएस डॉलर्स के, इस पेंडेमिक के टाइम में 200 मिलियन यूएस डॉलर्स का एक लाइन ऑफ क्रेडिट दिया है to the country of Kyrgyzstan, और ये है फॉर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट। इसका मतलब ये है कि Kyrgyzstan जो ये 200 मिलियन डॉलर है, मतलब कि 1500 करोड़ रुपए, और ये काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है क्योंकि इनकी आबादी बहुत कम है, याद रखिएगा। ये कोई 10 करोड़ 20 करोड़ की आबादी का देश नहीं है, 70 लाख से भी कम की आबादी है, उसके हिसाब से काफ़ी पैसा होता है इनके देश के लिए। ये बहुत कुछ कर पाएंगे इस अमाउंट के साथ। तो ये अमाउंट जो है Kyrgyzstan इस्तेमाल करेगा अपने डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स के लिए। मान लीजिए इनको कल को घर बनाने हैं बहुत सारे Kyrgyzstan में, उसके लिए सीमेंट चाहिए, स्टील चाहिए, बहुत सारा और मटेरियल चाहिए। ये जो मटेरियल है ये सब परचेज कर सकते हैं ये इंडियन कंपनी से। उनको बस दिखाना है ये पर्चा के देखिए jaishankar साहब आए थे, वो कह रहे थे कि 200 मिलियन डॉलर का जो लाइन ऑफ क्रेडिट है ये हमको मिलेगा, इसमें से पैसे कटते रहेंगे और आराम से Kyrgyzstan जो रॉ मटेरियल है ये परचेज कर सकता है, अपने देश में जो भी बिल्ड करना है बना सकता है। They can pretty much do a lot of things. और जो इसकी रिपेमेंट है आराम आराम से स्लोली स्लोली करते रहेंगे। और जो रिलेशंस है दोनों कंट्रीज़ के, कोई बड़ी बात नहीं है। फिर से हम लोग आखिरी के जो 50 मिलियन है उसमें कह रहे कि चलो ठीक है, देने की ज़रूरत नहीं है, ये दोस्ती यारी में हम लोगों ने माफ़ किए। ना अगर हम बात करें इंटरेस्ट के, तो इंडिया के बहुत ही ज़्यादा डीप इंटरेस्ट हैं in the country of Kyrgyzstan. Uranium की बात मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। उसके अलावा अफगानिस्तान के इशू को लेकर Kyrgyzstan और इंडिया के जो कंसर्न्स हैं काफ़ी हद तक सेम है। फिर यहाँ पे एक इशू आता है चाइना का।
जिस तरीके से टेरिटोरियल इश्यूज चाइना के साथ हमारे हैं, वैसे ही चाइना बहुत ही बड़ा लैंड क्लेम करता है Kyrgyzstan का, और इसलिए Kyrgyzstan में आप देखोगे कि काफ़ी बार प्रोटेस्ट भी होते हैं चाइना की एम्बेसी के अगेंस्ट। यहाँ पे आप देख पाओगे China led 280 million dollar Kyrgyzstan project abandoned after protests. China ने ओवर द इयर्स वैसे Kyrgyzstan की सरकार को डेट तो काफ़ी सारा दिया है, मगर ये डेट मटेरियलाइज नहीं हो पाता। मतलब कि पैसा जाता है उनके पास प्रोजेक्ट के लिए, प्रोजेक्ट की जैसे ही नींव रखी जाती है ग्राउंड में, इतने बड़े स्केल पे प्रोटेस्ट होते हैं। Kyrgyzstan के लोग आलोचना करते हैं चाइना की सरकार की कि प्रोजेक्ट छोड़ना पड़ता है। अब यहाँ पे आप कहोगे ऐसे कौन से प्रोटेस्ट होते हैं, ऐसा क्या रीज़न है? देखिए रीज़न तो बहुत बड़ा है। चाइना ने पिछले कुछ सालों में आप अगर देखो तो एक अजीब सा ही रवैया अपनाया है। इनकी कई वेबसाइट्स हैं, कई बार ये ओपनली कह देते हैं कि Kyrgyzstan कजाकिस्तान दोनों चाइना के पार्ट है। लिटरली चाइना की गवर्नमेंट वेबसाइट ये एक बार कह चुकी है। उसके अलावा चाइना के जो टेरिटोरियल क्लेम्स हैं ये बढ़ते ही जा रहे हैं सेंट्रल एशिया में। फिर एक बहुत ही बड़ा इशू आता है उइगुर मुस्लिम्स का। देखो याद रखना, उइगुर मुस्लिम जो है यहाँ पे चाइना के नॉर्थ में, ये प्राइमरली एथनिसिटी के हिसाब से ये हैं टर्क्स। तो एथनिकली आप अगर देखो ना तो टर्की के जो लोग हैं ये भी टर्क्स हैं, तुर्कमेनिस्तान के जो लोग हैं ये भी टर्क्स हैं, उज़्बेकिस्तान, तजिकिस्तान, Kyrgyzstan, ये जो सारे जो लोग हैं यहाँ पर ये एथनिकली टर्क्स हैं। तो ये लोग बड़ा बुरा फील करते हैं कि यहाँ पे जब चाइना उइगुर मुस्लिम्स के साथ ये अत्याचार करता है तो Kyrgyzstan में जेन्युइन गुस्सा है आज के समय कि ये लोग उइगुर मुस्लिम्स के साथ क्या कर रहे हैं, क्योंकि एथनिकली आप अगर देखो तो यहाँ के जो मुस्लिम्स हैं ये बहुत ज़्यादा सिमिलर हैं टू Kyrgyzstan. तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख पाओगे ये एक फ़ोटो है, ये एक आर्टिकल है बाय द वे 2019 का, Anti China protesters arrested as police break up a rally in Kyrgyzstan where fear and anger at Beijing's influence grow. तो बिल्कुल देखिए चाइना सिंस एक बहुत बड़ी इनकी टेरिटरी क्लेम करता है, उस बात का भी गुस्सा है, उइगुर मुस्लिम्स का गुस्सा है। तो ये कंट्री एक ऐसा देश है जिसके साथ इंडिया अपने रिलेशंस बिल्ड करता है, तो हमको फ़ायदा ही होगा इन द लॉन्ग रन। तो यहाँ पर आप पूछोगे अच्छा ठीक है, तो Kyrgyzstan और चाइना के बीच में बॉर्डर को लेकर डिस्प्यूट है, तो काफ़ी बार क्या चाइनीज सोल्जर्स और Kyrgyzstan के सोल्जर्स के बीच में झड़प होती है? देखिए नाइन्टीज़ में एक दो बार हुई थी, मगर उसके बाद से नहीं हुई। उसका एक बहुत ही बड़ा रीज़न ये है सी एस टी ओ। जिस तरीके से चाइना काफ़ी बार भिड़ जाता है इंडिया से रिगार्डिंग द बॉर्डर इशू, ये लोग Kyrgyzstan के साथ कर नहीं पाते क्योंकि रशिया की एक शील्ड है Kyrgyzstan पे। आपको पता होगा C S T O collective security treaty organisation, उसमें ये कंट्रीज आती हैं, टोटल सेवन कंट्रीज आती है, उसमें से एक Kyrgyzstan भी है। तो Kyrgyzstan पे अटैक आज के समय मतलब कि रशिया पे अटैक, तो इसलिए चाइना सिंस रशिया के साथ अभी के लिए अच्छे रिलेशन एंजॉय करता है, तो ये लोग Kyrgyzstan के अगेंस्ट कोई मिलिट्री एक्शन लेते नहीं है। तो मेरे हिसाब से देखिए तजिकिस्तान, Kyrgyzstan, इवन उज्बेकिस्तान, जो सेंट्रल एशियाई कंट्रीज है, इवन कजाकिस्तान, इनके साथ रिलेशंस इंप्रूव करना इंडिया के बिल्कुल इंटरेस्ट में है, क्योंकि इनके साथ रिलेशन स्ट्रांग होंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट रशिया के साथ भी हमारे रिलेशन स्ट्रांग होंगे और रशिया इतना माइंड भी नहीं करेगा कि अगर इंडिया का इन्फ्लुएंस ग्रो होता है in the Central Asian region. तो ओवरऑल ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विजिट है और जो अगली विजिट होगी इन अर्मेनिया उस पर भी मैं अलग से वीडियो लेके आऊँगा। सो अब जाते हैं क्वेश्चन पे। करेंसी क्या है Kyrgyzstan की? तो सही उत्तर इसका है आंसर बी, सोम है यहाँ पर करेंसी यहाँ पे Kyrgyzstan की। यहाँ पे आप देख पाओगे ये लोग जो है एस को ऐसे लिखते हैं, तो ये हो गया सोम। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि अगर आपको प्रॉपरली यूपीएससी एग्जाम की तैयारी करनी है for once in your life तो आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के कॉम्बो पैकेजेस। सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, पिन कमेंट में आपको मिलेंगे दो लिंक, आप किसी भी लिंक पे कर सकते हैं क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे ये यूनिक कॉम्बो कोर्स जिसके अंडर आप यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर पाएंगे। वैसे देखो ये सारे कोर्सेज आप अगर अलग अलग परचेज करोगे ऑन Unacademy डॉट कॉम तो आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करने होंगे। तो एक तो वहाँ पे डिस्काउंट मिलता है, उसके अलावा एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा, एडिशनल प्राइसेस और ज़रा गिर जाएंगे अगर आप यूज़ करते हैं यहाँ पे promo code P D ten, the prices will just fall even more. So पच्चीस सौ रुपये से भी कम में आप छत्तीस महीने का जो ये कोर्स है ये परचेज कर सकते हैं। अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास टाइम है, you can go for the thirty six month course and prepare for this exam. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.